नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल होम साइंस में, जिसमें आज आप सब देखने वाले हैं एमए होम साइंस। जी हाँ, पीजी एमए होम साइंस है आप सबका और foodandnutritionscience। ओके, किसी यूनिवर्सिटी में सेकंड पेपर दिया गया है, किसी यूनिवर्सिटी में फर्स्ट पेपर दिया गया है, तो इस पे गौर ना करें। अगर आपके सिलेबस में foodandnutritionscience है तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ओके, तो इसलिए पूरा वीडियो आप सब अवश्य देखें। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है मिलावट। जी हाँ, मिलावट। जैसे कि आप foodandnutritionscience पढ़ रहे हैं तो न्यूट्रिशन में जो पोषक तत्व हैं, जो फूड हैं, जो भोज्य पदार्थ हैं, उनमें कई तरह से ऐसे मिलावट भी पाई जाती हैं जिन्हें हम खाने के बाद बीमार भी पड़ जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी होते हैं। तो आज हम कुछ महत्वपूर्ण जानेंगे जिनसे हमें क्या हानियाँ होती हैं और किन ऐसे पदार्थों में, भोज्य पदार्थों में मिलावट होती है जिससे हमें इसका इफ़ेक्ट पड़ता है। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों, अभी तक जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़रूर से पूरा देखें और जिन्होंने लाइक नहीं किया है अभी तक लाइक भी कर दो प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो मैंने पहले ही बताया कि ऐसे भोज्य पदार्थ जिनमें मिलावट होती है और मिलावट होने के साथ-साथ इसे अगर हम यूज करते हैं तो इससे हमें कई तरह की बीमारियां भी होती हैं। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से ऐसे भोज्य पदार्थ हैं जिन्हें हम यूज करेंगे तो उसमें कौन सी मिलावट होती है और किस तरह से हमें संकट, हमारे स्वास्थ्य पर संकट आ सकता है। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं। तो फर्स्ट है, आप सब देखते होंगे, मैंने पहले बताया ये आज का टॉपिक ये है भोज्य पदार्थ स्कूलों के सामने बेचने वाले, जैसे ये कोई आप सब देखते हैं ना, स्कूल के सामने बेचने वाले कई ऐसे विक्रेता होते हैं जो गिमटी लगाए हुए होते हैं, दुकान लगाए हुए होते हैं। ठीक, तो स्कूलों के सामने बेचने वालों से संभाव्य स्वास्थ्य संकट होता है। ठीक, देखते हैं क्या क्या है। आम पापड़ आपने खाया होगा कभी न कभी आम पापड़। ठीक, तो आम पापड़ में जैसे धूल, कीट, कीटाणु ये सब मिल जाते हैं। ठीक, तो इससे क्या होता है, अगर आप उसका सेवन कर रहे हैं, जो बच्चे सेवन कर रहे हैं तो उनको क्या होगा, इसका इफेक्ट चक्कर आएगा, उल्टी भी हो सकती है, दस्त भी आ सकता है तथा उदर शूल भी हो सकता है। ठीक, आगे देखते हैं। अगर आप सबसे आप सबको कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें। ठीक, मैं आप सभी के प्रश्नों का उत्तर अवश्य दूंगी। सेकंड है बर्फ़ कैंडी। तो आपने बर्फ़ कैंडी भी खाई होगी, है ना, जो बर्फ़ मलाई। ठीक, तो उसमें क्या होता है बच्चों, पीला रंग विषैला होता है, उसमें पीला कलर होता है जो क्या होता है, बहुत ही विषैला होता है और वो स्वादहीनता भी प्रदान करता है और इससे क्या होता है, पुरुषों में क्या होता है, स्वादहीनता की समस्या बढ़ती है। ठीक, नेक्स्ट आता है कराची हलवा। ठीक, कराची हलवा भी आपने खाया होगा आई होप।
ठीक, तो जो नहीं खाए होंगे वो ठीक है, ठीक, जो खाए होंगे वो जान लें कि उसमें क्या होता है, रो, रोडीमीन बी पाया जाता है। क्या होता है? रोडीमीन बी, ये मिलावट होती है जिससे क्या होता है, कैंसर होता है। ठीक, कराची हलवा खाने से कैंसर होता है, याद रखना। नेक्स्ट आता है रसगुल्ला, जिसमें क्या होता है, ऑरेंज ऑरेंज होता है या यकृत, गुर्दों, झिल्ली में विकार पैदा करता है। इसे हम जो रसगुल्ला यूज करते हैं जो स्कूल के सामने बिकता है, ठीक, इसमें ये सभी मिलावट होती है जिससे क्या होता है, हमें यकृत से समस्या होती है, गुर्दों से, और झिल्ली में विकार भी हो जाता है। ठीक, उसके बाद रंगीन मिठाइयाँ। जी हाँ बच्चों, आपने कलरफुल मिठाइयाँ तो खाई ही होंगी, हमेशा खाते भी आ रहे हैं। इसमें क्या होता है, नीला पील, नीला पी आर एस लगा रहता है, जिसमें अस्थियों, चमड़ी, फेफड़ों से कष्ट होता है। ठीक, चीनी मठी सौंफ, जो चीनी मढ़ी सौंफ होती है उसमें औरामाइन मिलाया जाता है, जिससे नेत्रों में परेशानी होती है। ऐसा नहीं बच्चों कि आप खाएं ही ना, पर जान लें, देख के खाना, जिसमें ज़्यादा मिलावट हो वो ना खाएं। ठीक, सेकंड आता है नारियल। ये आपके सिलेबस में है, इसलिए हमें पढ़ाना भी ज़रूरी है, आप सबको पढ़ना भी ज़रूरी है। ठीक, नारियल है, उसमें लकड़ी का बुरादा पाया जाता है, मिला देते हैं, जिससे क्या होता है, पेट में जलन होती है। चूड़ है, इसमें रंग होता है, अधिक सीसा भी होता है, जिससे क्या होता है, इसमें सीसे की अधिकता होने से मानसिक अवरुद्धता, मस्तिष्क की क्षति भी होती है। सुपारी आपने खाई होगी? नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, कोई बच्चा नहीं होगा जो सुपारी खाता होगा, क्योंकि आप सबको पता है होम साइंस के स्टूडेंट हैं। ठीक, आयरन सेकंड पाया जाता है और अमाइन पाया जाता है। धूल तथा अन्य गुठलियाँ भी पाई जाती हैं, किसमें? सुपारी में। ठीक, इसे उपयुक्त रोग तथा उदर विकार भी होता है। उपयुक्त रोग का मतलब जानते हो, ये जो सीसा की अधिकता से क्या होता है, मानसिक अवरुद्धता होती है, मस्तिष्क की क्षति होती है, ये रोग भी हो सकता है सुपारी खाने से। ठीक, जो मिलावट वाली सुपारियाँ होती हैं। टॉफ़ी बिस्कुट, इसमें होता खड़िया होता है, मिट्टी और कई बार एस्बेस्टस भी पाया जाता है, ये कैंसर भी बनाते हैं। ठीक, उसके बाद आता है मूंग दाल। जो आप सब मूंग दाल की नमकीन नहीं खाते, इसके बारे में बात की जा रही। मूंग दाल जो खड़िया होती है उसमें एस्बेस्टस पाया जाता है, मील पीला रंग होता है, जो पुरुषों में क्या होता है, क्षय रोग प्रदान करता है। उसके बाद आता है मूंगफली, जिसमें खमीर और फंगस का विषैला तत्व, ये क्या होता है, इससे यकृत विकार तथा कैंसर भी हो सकता है। ये बच्चों मूंगफली कहाँ, जो मूंगफली आपको आपके स्कूल के सामने खुले में बिकती है ना छिल, बिना छिलके वाली, ये सब हानिकारक होती हैं, ठीक। तो आई होप आपने समझा होगा बहुत अच्छे से। नेक्स्ट वीडियो में बहुत अच्छे से विस्तार से हम समझाएंगे कौन-कौन से ऐसे भोज्य पदार्थ होते हैं, जैसे चीनी में किस तरह से मिलावट की जाती है और किस तरह से चावल में जैसे काली मिर्च है, कई ऐसे भोज्य पदार्थ दूध से बने पदार्थों में कैसे मिलावट की जाती है, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में विस्तार से जानेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय माता रानी।